हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है, एक्सरसाइज 12.1 का क्वेश्चन है। तो आइए क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 है। Side of a triangle are in the ratio of 12 ratio 17 ratio 25 ratio and its perimeter is 540 centimetre, find its area. इस क्वेश्चन में हमें साइडों के रेशियोज दिए गए हैं और हमें उस triangle का perimeter दिया गया है, उस triangle का area हमें फाइंड करना है। तो शुरुआत करते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन। सबसे पहले लेट करेंगे, let the sides of triangle are, देखिए जब भी रेशियो में साइड्स दिया होता है तो उसके साथ हमें कोई वेरिएबल लेट करना पड़ता है। क-, ज्यादातर चांस होता है कि वो वेरिएबल एक्स लेट किया जाए। तो यहाँ पर हो जाएगा twelve x, seventeen x and twenty five x. तो हमने क्या मान लिया कि जो triangle के साइड्स का रेशियो है वो ट्वेल्व एक्स है, सेवनटीन एक्स है और ट्वेंटी फाइव एक्स है। जब हमें यहाँ पर perimeter दिया गया है and perimeter P is equal to 540 centimetre, तो जब हमें perimeter दिया है तो हम perimeter से शुरुआत करते हैं by using perimeter of triangle. तो हम यहाँ पे triangle का perimeter इस्तेमाल कर रहे हैं। तो triangle का perimeter क्या होता है, देखो perimeter is equal to sum of all sides of triangle. Triangle की सारी साइडों का जो सम होता है वो perimeter के इक्वल होता है। तो देखो perimeter की वैल्यू दिया हमें 540 सेंटीमीटर और साइडें तो ये हैं twelve x plus seventeen x और प्लस ट्वेंटी फाइव एक्स। तो सम बोला है तो इसको सम करना है। अब देखो ये कितना हो जाएगा, 5 plus seven twelve plus two fourteen one carry two one four one five, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर एक्स और यहाँ पर है हमारे पास 540 सेंटीमीटर। अब देखो अगर x की वैल्यू फाइंड करनी है तो 54 को इधर लाएंगे, इधर इंटू में है, इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि x is equal to 540 upon fifty four. Fifty four one जा फिफ्टी फोर और इधर आ जाएगा फिफ्टी फोर टेन जा फाइव हंड्रेड फोर्टी। तो x का वैल्यू कितना आ गया, 10 सेंटीमीटर।
अब इस टेन की वैल्यू हमें यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर रखेंगे तो साइड मिल जाएगी। तो सबसे पहले जब हम ट्वेल्व एक्स करेंगे तो मीन्स ट्वेल्व इंटू टेन तो आंसर कितना आ गया? वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। दूसरे में जब हम सेवनटीन एक्स करेंगे तो सेवनटीन इंटू टेन तो आंसर कितना आ जाएगा? वन सेवेंटी सेंटीमीटर। इसी प्रकार से जब ट्वेंटी फाइव एक्स करेंगे तो twenty five into ten answer आ जाएगा टू फिफ्टी सेंटीमीटर। तो ये तो हो गई हमारे तीनों ट्रायंगल्स की साइड्स। अब यहाँ पर हमें सेमी पेरीमीटर भी फाइंड करना होता है। क्या फाइंड करना होता है? सेमी पेरीमीटर। तो देखो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है P upon two, perimeter upon two. तो P दिया है फाइव फोर्टी अपान टू, तो आंसर कितना आ जाएगा? टू सेवेंटी सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा? टू सेवेंटी सेंटीमीटर। मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ। अब देखो यहाँ से आप चाहो तो डायरेक्ट हेरान्स फार्मूले वाले में वैल्यू को पुट कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सलाह दूंगा कि सबसे पहले आप S minus A, S minus B और S माइनस सी को फाइंड कर लो और उसके बाद वैल्यू को पुट करो। तो अभी जब मैं S माइनस ए फाइंड करूंगा, मतलब 270 माइनस ए की वैल्यू है 120, इसी प्रकार से 270 माइनस बी की वैल्यू है 170 और 270 माइनस 250, तो यहां से आ जाएगा हमारा देखो zero minus zero zero, seven minus two five, fifty आ जाएगा और one minus one one, one fifty आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो zero minus zero zero, seven minus seven zero और two minus one one hundred आ जाएगा और यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा। अब इन वैल्यूज को हम आराम से हेरान्स फार्मूले में पुट कर सकते हैं। Putting these values in Heron's formula, ठीक है, इन वैल्यूज को जब हम हेरान्स फार्मूले में पुट करेंगे,
पता नहीं, नहीं जानता।
क्या हुआ? जयराम भैया, जयराम, और मस्त है। तो यहाँ पर area is equal to formula होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। ठीक है, क्योंकि इसकी, इसकी और इसकी वैल्यू आपने पहले से फाइंड कर लिया है, तो area इज इक्वल टू हो जाएगा 270 इंटू एस माइनस ए की वैल्यू हो जाएगी 150 इंटू 100 इंटू 20। ठीक है, अब इनको सॉल्व करेंगे, इतना आप राइट कर लीजिए। तो अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले देखो जितने जीरो हैं उनको राइट कर लेंगे, 1 2 3 4 5। ठीक है, One two three four five. अब जो नंबर बचते हैं जैसे twenty seven, fifteen, one, two, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो सबसे पहले रफ वर्क कर लेते हैं। अगर हम 27 में 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो कितना आएगा, 15 सेवन जा 105, 5 राइट कर लेंगे 10 कैरी हो जाएगा, 15 टू जा 30, 10 40 हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें हम इस वन से जब मल्टीप्लाई करोगे यानी कि जब 405 इंटू वन करोगे तो रिजल्ट तो आपको 405 ही मिलेगा। फिर जब इस टू को मल्टीप्लाई करोगे 405 मल्टीप्लाई बाई टू तो टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी हो जाएगा, टू जीरो जीरो वन और टू फोर ज़ा एट, तो कितना आ जाएगा एट वन जीरो आ जाएगा, वो यहाँ पर हम राइट कर लेंगे। तो ये देखो यहाँ पर ध्यान से, ये दो जीरो, ये दो जीरो, ये दो जीरो, यानी कि दो दो जीरो का पेयर बन रहा है। जब इनका स्क्वायर रूट लेंगे तो एक एक जीरो बाहर आएगा, तो मतलब यहाँ से एक जीरो, यहाँ से एक जीरो और यहाँ से एक जीरो आ जाएगा, ठीक है। 81 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 9, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा area is equal to nine thousand, ठीक है। चूंकि यूनिट सेंटीमीटर में है तो आंसर सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा और ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा। तो इसको आप राइट डाउन कर लीजिए। तो ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ इस video में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये video आपको पसंद आया है तो video को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।